नमस्कार, मैं हूँ पलक पांडे और आप देख रहे हैं GCP News. एक नजर झारखंड की खबरों पर। झारखंड पॉलिटेक्निक प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद रांची द्वारा नामांकन के लिए ऑनलाइन काउंसलिंग की तिथि जारी की गई। पूर्व झारखंड सरकार की मंत्री मधु सिंह याद किए गए। पुण्यतिथि पर उनके बड़े बेटे शाह भाजपा के पांकी विधानसभा के पूर्व प्रत्याशी लाल सूरज ने कहा कि मधु सिंह के सपनों को मंजिल तक पहुंचाएँगे। सरना धर्म कोड को लेकर 11 नवंबर को आहूत होगा विधानसभा का विशेष सत्र। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने दी मंजूरी। झारखंड अधिविद्य परिषद द्वारा आठवीं बोर्ड छात्रों को 20 प्रतिशत ग्रेस अंक देकर पुनः परिणाम प्रकाशित किए जाएँगे। नहीं ली जाएगी विशेष परीक्षा। सुधीर त्रिपाठी बन गए झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने नियुक्त से संबंधित प्रस्ताव की दी मंजूरी। हजारीबाग में रंगदारी नहीं मिलने पर नक्सलियों ने सड़क बन रही कंपनी की दो जेसीबी जलाई, ड्राइवर को पीटा। बड़का गाँव क्षेत्र के आंगो पंचायत की है ये घटना। गुमला के कामडारा थाना क्षेत्र के अंतर्गत गाँव पोजे पहानटोली में एक हाथी ने व्यक्ति के पैरों को पैरों से कुचलकर मार डाला। घटना के बाद से ग्रामीणों में दहशत का माहौल है। मृतक की पहचान इसहाक तोपनो से के रूप में की गई है। रांची के पुंदाग ओपी पुलिस ने चोरी का उद्भेदन करते हुए चोरी को ऑटो के साथ आरोपी अब्दुल हाफिज उर्फ शाहिल को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। पलामू जिला के पंडवा प्रखंड के विभिन्न पंचायतों से तालाब से जल को संग्रहित कर प्रखंड में जमा किया जा रहा है, जिसे जाँच के लिए पेयजल स्वच्छता विभाग को भेज दिया जाएगा। लातेहारी जिला के बालूमाथ प्रखंड में पंचायत सचिव राजेश कुमार रवि को बारह हजार घूस लेते एसबी की टीम ने दबोचा। झारखंड एकेडमिक काउंसलिंग द्वारा आयोजित संपूरक माध्यमिक तथा संपूरक इंटरमीडिएट की 6 नवंबर से 13 नवंबर तक चलने वाली परीक्षा को मद्देनजर रखते हुए पलामू सदर एसडीओ अजय सिंह बड़ाइक ने परीक्षा केंद्र के 100 मीटर के आसपास में धारा 144 लगा दी है, जो 13 दिसंबर तक प्रभावित रहेगा। पलामू उपायुक्त का नौडीहा बाजार प्रखंड में हुआ दौरा। शाहपुर पंचायत में बैठकर की जन कल्याणकारी योजना की समीक्षा। चतरा जिला के परतापुर थाना की जोगीदारी गाँव से अनिल शाह नामक व्यक्ति को अवैध शराब चुलाई मामले में गिरफ्तार कर जेल भेज दिया।